Hello everyone, food from home में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बाज़ार जैसा खट्टा मीठा चटपटा पोहा नमकीन। इसे चिवड़ा भी कहते हैं। ये नमकीन बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। खासकर इस नमकीन को बच्चे बहुत पसंद करते हैं क्योंकि ये खट्टा मीठा होता है। इसे आप एक दो महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं, ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं। तो आइए बनाते हैं चिवड़ा नमकीन। चिवड़ा नमकीन बनाने के लिए हमने तीन कप मोटा वाला चिवड़ा ले लिया है। ये देखिए, इसे हमने छन्नी से छान के साफ़ कर लिया है, जिससे चिवड़ा के जो छोटे पार्ट्स हैं, डस्ट वगैरह हैं, वो सब निकल जाएँगे। अब इसे हम तल लेते हैं। तो इसे तलने के लिए हमने कढ़ाई में ऑयल ले लिया है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा चिवड़ा डालेंगे। ये देखिए, जाते ही फूलने लगा। ध्यान रखें, चिवड़ा डालते ही फ्लेम को लो कर देंगे। ये देखिए, फूल गया है। इसे निकाल लेते हैं। हमें चिवड़ा का कलर चेंज नहीं करना है, हमें सफ़ेद ही रखना है। अब इसे छन्नी को झटक देंगे, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। अब टिश्यू पेपर पे रख देते हैं, जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर में आ जाएगा। इसी तरीके से हम सारे चिवड़े को तल के तैयार कर लेंगे। ध्यान रखें, जब भी चिवड़ा डालेंगे ऑयल गर्म होना चाहिए। ऑयल गर्म रहेगा तो चिवड़ा ऑयल में जाते ही फूल जाएगा। ऑयल ठंडा रहेगा तो आपका चिवड़ा जो है हार्ड बन के तैयार होगा, ऐसे क्रिस्पी और लाइट नहीं बनेगा। सारा चिवड़ा हमने तल लिया है। जो कढ़ाई में ऑयल है उसमें चिवड़ा के छोटे छोटे पार्ट्स है, तो इसे हम छान लेते हैं। ये देखिए, हमने छान लिया है। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट्स तल लेंगे। तो छन्नी की हेल्प से हम तलेंगे। वन फोर्थ कप हमने बादाम ले लिया है। इसे स्पून से चलाते रहेंगे और इसे गोल्डन होने तक इसे तल लेंगे। ये ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक मिनट के अंदर ये तल के तैयार हो जाता है। ये देखिए, गोल्डन हो गया है। इसे भी निकाल लेंगे और चूड़े में ऐड कर देंगे। इसी तरीके से हम वन फोर्थ कप हमने काजू ले लिया है, इसे भी तल लेंगे गोल्डन होने तक। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करना है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ऐसे हल्का गोल्डन होने तक तल के तैयार कर लें। आप नारियल गोला भी इसमें डाल सकते हैं, उसको पतला चिप्स की तरह काट के आप उसे भी गोल्डन होने तक तल के आप इसमें डाल सकते हैं। टू टेबल स्पून हमने किशमिश ले लिया है, इसे भी हम तल लेंगे। ये देखिए फूल गया है, ये भी बहुत जल्दी फूल जाता है, बहुत जल्दी तल तल के तैयार हो जाता है। इसे भी निकाल लेंगे, कुछ सेकंड में ये तैयार हो जाता है। इसे भी हम चूड़े में ऐड कर देंगे।
अब हमने एक कप मूंगफली ले लिया है, इसे भी हम तल लेंगे। ध्यान रखें ऑयल गर्म होना चाहिए, फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए। और इसे चलाते हुए इसे भी हम अच्छे से तल लेंगे। इसको भी तलने में हमें तीन से चार मिनट लगते हैं। ये देखिए, खुशबू आ रही है, कलर भी चेंज हो गया है। इसे भी हम चूड़े में ऐड कर देंगे। अब करी पत्ती लेंगे तो हमने तीस से चालीस पत्तियाँ ली हैं, इसे भी हम क्रिस्पी होने तक तल लेते हैं। स्पून की हेल्प से इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए क्रिस्पी हो गया, इसे भी हम चूड़े में ऐड कर देंगे। कढ़ाई में जो ऑयल है उसे हम निकाल लेते हैं। बस दो चम्मच ऑयल रखेंगे। चार हरी मिर्ची को हमने कट करके ले लिया है, इसे हम ऐड कर देते हैं, इसे भी हम भून लेंगे। भून चुका है, गैस को ऑफ कर देते हैं, कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे। गरम ऑयल में हम आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे, जिससे हल्दी का कच्चापन निकल जाएगा। ठंडे ऑयल में हमें बिल्कुल हल्दी नहीं डालना है, नहीं तो हल्दी का कच्चा कच्चा फ्लेवर आएगा। इसे भी ऐड कर देते हैं। टिश्यू पेपर का काम ख़त्म हो गया, इसे हटा देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर नमकीन पे हल्दी की अच्छे से कोटिंग हो जाए, नमकीन जो है कलरफुल हो जाएगा। ये देखिए, हल्दी की कोटिंग अच्छे से हो गई है। अब इस पर हम मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच नमक ले लेंगे। तो हमने नॉर्मल नमक, काला नमक, जीरा और काली मिर्च को पीस के ले लिया है, इसे हम ऐड कर देंगे। अगर आपके पास ये नमक नहीं है तो आप नॉर्मल नमक भी ले सकते हैं। एक चम्मच शुगर पाउडर लेंगे। हमने चीनी को पीस के ले लिया है। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसे भी ऐड करेंगे। आधा चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, अच्छे से मिक्स हो गया है। खट्टा मीठा चटपटा बाजार जैसा नमकीन बनके तैयार है। बच्चों का फेवरेट नमकीन। ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.